हेलो फ्रेंड वेल्कम बेक टो मैं चैनल और आज मैं आपको नीबू और मिर्ची का अचार बनाना बता रहे हूं जिसके लिए मैंने यूज किया है मिर्ची, हरी मिर्च, अद्रक, नमक, हल्दी, ही, और नीबू मैंने मिर्ची को कट कर लिया है छोटे छोटे पीस में इस तरह से और नीबू को भी कट किया है और अद्रक को भी बारी परी कट कर लिया है छोटे छोटे हरी मिर्च में मैं नीबू का रस पर डाल रहे हूं तो मैंने इसमें हरी मिर्च ली है 200 ग्राम और नीबू लिये हैं तीन बड़े बड़े नीबू लिये हैं और अद्रक लिया है अद्रक के छोटे छोटे में ये इस तरह से कटिंग की हुए थी मैंने और इसको मैं इसमें डाल दिया है इसमें एक चमच मेंने हल्दी लिया है एक चमच नमक लिया है लगबादा चमच को करें इसमें नहीं लिया है तो आप मैं इसे तरह से मिला दूगे मिक्स कर दूगे और मेरा यह अचारवन के रेडी हो गया है देखें कितना इजी हो यह वाला चापना ना इसमें और अच्छा लगए तो शेयर करिए और नियू है तो सब्सक्राइब करिए मेरे चुनल को